नमस्कार। प्रस्तुत है मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी हुई कहानी, शाप। यह शुभकामना विद्याधरी के अंतस्थल से निकली थी। मैं उसके मुख से यह आशीर्वाद सुनकर फूली न समाई। मुझे विश्वास हो गया कि अब की बार जब मैं अपने मकान पर पहुंचूँगी तो पतिदेव मुस्कुराते हुए मुझसे गले मिलने के लिए द्वार पर आएँगे। इस विचार से मेरे हृदय में गुदगुदी सी होने लगी। मैं शीघ्र ही स्वदेश को चल पड़ी। उत्कंठा मेरे कदमों को बढ़ाए जाती थी। मैं दिन में भी चलती और रात को भी चलती, मगर पैर थे कि थकना ही न जानते थे। यह आशा कि वह मोहिनी मूर्ति द्वार पर मेरा स्वागत करने के लिए खड़ी होगी, मेरे पैरों में पर से लगे हुए थे। एक महीने की मंजिल मैंने एक सप्ताह में तय कर ली, पर शोक, जब मकान के पास पहुँची तो उस घर को देखकर दिल बैठ गया और हिम्मत न पड़ी कि अंदर कदम रखूँ। मैं चौखट पर बैठकर देर तक विलाप करती रही। न किसी नौकर का पता, न कहीं पाले हुए पशु ही दिखते थे। द्वार पर धूल उड़ रही थी, जान पड़ता था पक्षी घोंसले से उड़ गया है। कलेजे पर पत्थर की सिल रखकर भीतर गई तो क्या देखती हूँ कि मेरा प्यारा सिंह आँगन में मोटी मोटी जंजीरों से बंधा हुआ है। इतना दुर्बल हो गया है कि उसके कूल्हों की हड्डियाँ दिख रही हैं। ऊपर नीचे जिधर देखती उजाड़ सा मालूम होता था। मुझे देखते ही शेर सिंह ने पूंछ हिलाई और सहसा उनकी आँखें दीपक की भांति चमक उठी। मैं दौड़कर उनके गले से लिपट गई। समझ गई कि नौकरों ने दगा की। घर की सामग्रियों का कहीं पता न था। सोने चांदी के बहुमूल्य पात्र, फर्श आदि सब गायब थे। हाय, हत्यारे मेरे आभूषणों का संदूक भी उठा ले गए। इस अपहरण ने मुसीबत का प्याला भर दिया। शायद पहले उन्होंने शेर सिंह को जकड़कर बाँध दिया होगा, फिर खूब दिल खोलकर नोच खसोट की होगी। कैसी विडंबना थी कि धर्म लूटने गई थी और धन लुटा बैठी। दरिद्रता ने पहली बार अपना भयंकर रूप दिखाया। ए मुसाफिर, इस प्रकार लुट जाने के बाद वह स्थान आँखों में कांटे की तरह खटकने लगा। यही वह स्थान था जहाँ हमने आनंद के दिन काटे थे। इन्हीं क्यारियों में हमने मृगों की भांति किलोले किए थे। प्रत्येक वस्तु से कोई न कोई स्मृति संबंधित थी। उन दिनों की याद करके आँखों से रक्त के आँसू बहने लगते थे। वसंत की ऋतु थी। बौर की महक से वायु सुगंधित हो रही थी। महुए के वृक्षों के नीचे परियों के शयन के लिए मोतियों की शैया बिछी हुई थी। करौंदे और नींबू के फूलों की सुगंध से चित्त प्रसन्न हो जाता था। मैंने अपनी जन्मभूमि को सदैव के लिए त्याग दिया। मेरी आँखों से आंसुओं की एक बूंद भी न गिरी। जिस जन्मभूमि की याद आजीवन हृदय को व्यथित करती रहती है, उससे मैंने यूँ मुँह मोड़ लिया, मानो कोई बंदी कारागार से मुक्त हो जाए।
एक सप्ताह तक मैं चारों ओर भ्रमण करके अपने भावी निवास स्थान का चयन करती रही। अंत में सिंधु नदी के किनारे एक निर्जन स्थान मुझे पसंद आया। यहाँ एक प्राचीन मंदिर था। शायद किसी समय वहाँ देवताओं का वास था, पर इस समय वह बिल्कुल उजाड़ था। देवताओं ने काल को विजय किया हो, पर समय चक्र को नहीं। स्नेह स्नेह मुझे इस स्थान से प्रेम हो गया और वह स्थान पथिकों के लिए धर्मशाला बन गया। मुझे यहाँ रहते तीन वर्ष व्यतीत हो चुके थे। वर्षा ऋतु में एक दिन संध्या के समय मुझे मंदिर के सामने से एक पुरुष घोड़े पर सवार जाता दिखाई दिया। मंदिर से प्रायः 200 गज की दूरी पर एक रमणीक सागर था। उसके किनारे कचनार वृक्षों के झुरमुट थे। वह सवार उस झुरमुट में जाकर अदृश्य हो गया। अंधकार बढ़ता जाता था। एक क्षण के बाद मुझे उस ओर से किसी मनुष्य की चित्कार सुनाई दी। फिर बंदूकों के शब्द सुनाई दिए और उसकी ध्वनि से पहाड़ गूंज उठा। ए मुसाफिर, यह दृश्य देखकर मुझे किसी भीषण घटना का संदेह हुआ। मैं तुरंत उठ खड़ी हुई, एक कटार हाथ में ली और उस सागर की ओर चल दी। अब मूसलाधार वर्षा होने लगी थी। मानो आज के बाद फिर कभी बादल बरसेगा ही नहीं। रह रहकर गर्जन की ऐसी भयंकर ध्वनि उठती थी, मानो सारे पहाड़ आपस में टकरा गए हों। बिजली की चमक ऐसी तीव्र थी मानो संसार व्यापी प्रकाश सिमटकर एक हो गया हो। अंधकार का यह हाल था मानो सहर्षों अमावस्या की रातें गले मिल रही हों। मैं कमर तक पानी में चलती दिल को संभाले हुए आगे बढ़ती जाती थी। अंत में सागर के समीप आ पहुँची। बिजली की चमक ने दीपक का काम किया। सागर के किनारे एक बड़ी सी गुफा थी। इस समय उस गुफा में से प्रकाश ज्योति बाहर आती हुई दिखाई देती थी। मैंने भीतर की ओर झांका तो क्या देखती हूँ कि एक बड़ा सा अलाव जल रहा है। उसके चारों ओर बहुत से आदमी खड़े हुए हैं और एक स्त्री आग्नेय नेत्रों से घूर घूर कर कह रही है कि मैं अपने पति के साथ उसे भी जलाकर भस्म कर दूँगी। मेरे कौतूहल की सीमा न रही। मैंने साँसें बंद कर ली और हतबुद्धि की भांति यह कौतुक देखने लगी। उस स्त्री के सामने एक रक्त से लिपटी हुई लाश पड़ी थी और लाश के समीप ही एक मनुष्य रस्सियों से बंधा हुआ सिर झुकाए बैठा हुआ था। मैंने अनुमान किया कि वह वही अश्वारोही पथिक है जिन पर इन डाकुओं ने आघात किया था। यह शव डाकू सरदार का है और यह स्त्री डाकू की पत्नी है। उसके सिर के बाल बिखरे हुए थे और आँखों से अंगारे निकल रहे थे। हमारे चित्रकारों ने क्रोध को पुरुष कल्पित किया है। मेरे विचार से स्त्री का क्रोध इससे कहीं अधिक घातक और विध्वंसकारी होता है। क्रोधोन्मत्त होकर वह कोमलांगी सुंदरी ज्वाला शिखर बन जाती है। उस स्त्री ने दांत पीस कर कहा, मैं अपने पति के साथ इसे भी जलाकर भस्म कर दूँगी।
यह कहकर उसने रस्सियों से बंधे हुए उस पुरुष को घसीटा और दहकती हुई चिता में डाल दिया। आह, कितना भयंकर, कितना रोमांचकारी दृश्य था। स्त्री ही अपने द्वेष की अग्नि शांत करने में इतनी पिशाचिनी हो सकती है। मेरा रक्त खौलने लगा। अब एक क्षण भी विलंब करने का अवसर न था। मैंने कटार खींच ली, डाकू चौंक कर तितर बितर हो गए। समझे मेरे साथ और भी लोग होंगे। मैं बेधड़क चिता में घुस गई और क्षण मात्र में उस अभागे पुरुष को अग्निमुख से निकाल लाई। अभी केवल उसके वस्त्र ही जले थे। जैसे सर्प अपना शिकार छिन जाने से फुफकारता हुआ लपकता है, उसी प्रकार गरजती हुई लपटे मेरे पीछे दौड़ी। ऐसा प्रतीत होता था कि अग्नि भी उसके रक्त की प्यासी हो रही थी। इतने में डाकू संभल गए और आहत सरदार की पत्नी पिशाचिनी की भांति मुँह खोले मुझ पर झपटी। समीप था कि ये हत्यारे मेरी बोटियाँ कर दें कि इतने में गुफा के द्वार पर मेघ गर्जन की सी ध्वनि सुनाई दी और शेर सिंह रौद्र रूप धारण किए हुए भीतर पहुँचे। उनका भयंकर रूप देखते ही डाकू अपनी अपनी जान लेकर भागे। केवल डाकू सरदार की पत्नी स्थगित सी अपने स्थान पर खड़ी रही। एकाएक उसने पति का शव उठाया और उसे लेकर चिता में बैठ गई। देखते देखते उसका भयंकर रूप अग्नि ज्वाला में विलीन हो गया। अब मैंने उस बंधे हुए मनुष्य की ओर देखा तो मेरा हृदय उछल पड़ा। यह पंडित श्रीधर थे। मुझे देखते ही सिर झुका लिया और रोने लगे। मैं उनका समाचार पूछ ही रही थी कि उसी गुफा के एक कोने से किसी के कराहने का शब्द सुनाई दिया। जाकर देखा तो एक सुंदर युवक रक्त से लथपथ पड़ा है। मैंने उसे देखते ही पहचान लिया। उसका पुरुष वेश उसे छिपा न सका। यह विद्याधरी थी। मर्दों के वस्त्र उस पर खूब सजते थे। वह लज्जा और ग्लानि की मूर्ति बनी हुई थी। वह पैरों पर गिर पड़ी और मुँह से कुछ न बोली। उस गुफा में पल भर भी ठहरना अत्यंत शंकाप्रद था। न जाने कब डाकू फिर सशस्त्र होकर आ जाएँ। उधर चिताग्नि भी शांत होने लगी थी और उस सती की भीषण काया अत्यंत तेज रूप धारण करके हमारे नेत्रों के सामने तांडव क्रीड़ा करने लगी। मैं बड़ी चिंता में पड़ी कि इन दोनों प्राणियों को वहाँ से कैसे निकालूं। दोनों ही रक्त से चूर थे। शेर सिंह ने मेरा असमंजस ताड़ लिया। रूपांतर हो जाने के बाद उनकी बुद्धि बड़ी तीव्र हो गई थी। उन्होंने मुझे संकेत किया कि दोनों को हमारी पीठ पर बिठा दो। पहले तो मैं उनका आशय समझ न सकी, पर जब उन्होंने संकेत को बार बार दोहराया तो मैं समझ गई। गूंगों के घर वाले ही गूंगों की बातें खूब समझते हैं। मैंने पंडित श्रीधर को गोद में उठाकर शेर सिंह की पीठ पर बिठा दिया। उसके पीछे विद्याधरी को भी बिठाया। नन्हा बालक भालू की पीठ पर बैठकर जितना डरता है, उससे कहीं ज़्यादा यह दोनों प्राणी भयभीत हो रहे थे। चिताग्नि के क्षीण प्रकाश में उनके भय विकृत मुख को देखकर करुण विनोद होता था। अस्तु मैं इन दोनों प्राणियों को साथ लेकर गुफा के बाहर निकली और फिर उसी तिमिर सागर को पार करके मंदिर आ पहुँची।
मैंने एक सप्ताह तक यहाँ यथाशक्ति उनका सेवा सत्कार किया। जब वे भली भांति स्वस्थ हो गए तो मैंने उन्हें विदा कर दिया। ये स्त्री पुरुष कई आदमियों के साथ टेढ़ी जा रहे थे। यहाँ के राजा पंडित श्रीधर के शिष्य हैं। पंडित श्रीधर का घोड़ा आगे था, विद्याधरी का अभ्यास न होने के कारण पीछे। उनके दोनों रक्षक भी उनके साथ थे। जब डाकुओं ने पंडित श्रीधर को घेरा और पंडित ने पिस्तौल से डाकू सरदार को गिराया तो कोलाहल सुनकर विद्याधरी ने घोड़ा बढ़ाया। दोनों रक्षक तो जान लेकर भागे। विद्याधरी को डाकुओं ने पुरुष समझकर घायल कर दिया। तब दोनों प्राणियों को बांधकर गुफा में डाल दिया। शेष बातें मैंने अपनी आँखों से देखी। यद्यपि यहाँ से विदा होते समय विद्याधरी का रोम रोम मुझे आशीर्वाद दे रहा था, पर हाँ, अभी प्रायश्चित पूरा न हुआ था। इतना आत्मसमर्पण करके भी मैं सफल मनोरथ न हुई थी। ए मुसाफिर, उस प्रांत में अब मेरा रहना कठिन हो गया। डाकू बंदूकें लिए हुए शेर सिंह की तलाश में घूमने लगे। विवश होकर मैं एक दिन वहाँ से चल खड़ी हुई और दुर्गम पर्वतों को पार करती हुई यहाँ आ निकली। यह स्थान मुझे ऐसा पसंद आया कि मैंने इस गुफा को ही अपना घर बना लिया। आज पूरे तीन वर्ष गुजरे जब मैंने पहले पहल ज्ञान सरोवर के दर्शन किए थे। उस समय भी यही ऋतु थी। मैं ज्ञान सरोवर में पानी भरने गई हुई थी। सहसा क्या देखती हूँ कि एक युवक मुश्की घोड़े पर सवार होकर रत्नजड़ित आभूषण पहने हाथ में चमकता हुआ भाला लिए चला आता है। शेर सिंह को देखकर वह ठिठका और भाला संभालकर उन पर वार कर बैठा। शेर सिंह को भी क्रोध आ गया। उनके गरजने की ऐसी गगनभेदी ध्वनि उठी कि ज्ञान सरोवर का जल आंदोलित हो गया और तुरंत घोड़े से खींचकर उसकी छाती पर पंजे रख दिए। मैं घड़ा छोड़कर दौड़ी। युवक का प्राणांत होने ही वाला था कि मैंने शेर सिंह के गले में हाथ डाल दिया और उनका सिर सहलाकर क्रोध शांत किया। मैंने उनका ऐसा भयंकर रूप कभी न देखा था। मुझे स्वयं उनके पास जाते हुए डर लगता था, पर ऐसे मृदु वचनों ने अंत में उन्हें वशीभूत कर लिया और वह अलग खड़े हो गए। युवक की छाती में गहरा घाव लगा था। मैंने इसी गुफा में लाकर उसे रखा और उसकी मरहम पट्टी करने लगी। एक दिन मैं कुछ आवश्यक वस्तुएँ लेने के लिए उस कस्बे में गई, जिसके एक मंदिर के कलश यहाँ से दिखाई दे रहे हैं, मगर वहाँ सब दुकानें बंद थीं। बाजारों में खाक उड़ रही थी, चारों ओर सियापा छाया हुआ था। मैं बहुत देर तक इधर उधर घूमती रही कि किसी मनुष्य की सूरत दिखाई देती कि उससे वहाँ का हालचाल पूछती। ऐसा विदित होता था मानो यह अदृश्य जीवों की बस्ती है। सोच रही थी कि वापस चलूं कि घोड़े की टापों की ध्वनि कानों में आई और एक क्षण में एक स्त्री सिर से पैर तक काले वस्त्र धारण किए एक काले घोड़े पर सवार आती हुई दिखाई दी। उसके पीछे कई सवार और प्यादे काली वर्दियाँ पहने आ रहे थे। अकस्मात उस सवार स्त्री की दृष्टि मुझ पर पड़ी। उसने घोड़े को एड़ लगाई और मेरे निकट आकर कर्कश स्वर में बोली तो कौन है?
मैंने निर्भीक भाव से उत्तर दिया, मैं ज्ञान सरोवर के तट पर रहती हूँ। यहाँ बाजार में कुछ सामग्रियाँ लेने आई थी, किंतु शहर में किसी का पता नहीं। उस स्त्री ने पीछे की ओर देखकर कुछ संकेत किया और दो सवारों ने आगे बढ़कर मुझे पकड़ लिया और मेरी बाहों में रस्सियाँ डाल दी। मेरी समझ में न आता था कि मुझे किस अपराध का दंड दिया जा रहा है। बहुत पूछने पर भी किसी ने मेरे प्रश्नों का कोई उत्तर न दिया। हाँ, अनुमान से यह प्रकट हुआ कि यह स्त्री यहाँ की रानी है। मुझे अपने विषय में तो कोई चिंता न थी, पर चिंता थी शेर सिंह की कि वह अकेले घबरा रहे होंगे। भोजन का समय आ पहुंचा, कौन खिलावेगा? किस विपत्ति में फंसी? नहीं मालूम विधाता अब मेरी क्या दुर्गति करेंगे। मुझ अभागिन को इस दशा में भी शांति नहीं। इन्हीं मलिन विचारों में मग्न मैं सवारों के साथ आधे घंटे तक चलती रही कि सामने एक ऊंची पहाड़ी पर एक विशाल भवन दिखाई दिया। ऊपर चढ़ने के लिए पत्थर काट कर चौड़े जीने बनाए गए थे। हम लोग ऊपर चढ़े। वहां सैकड़ों ही आदमी दिखाई दिए, किंतु सब के सब काले वस्त्र धारण किए हुए थे। मैं जिस कमरे में लाकर रखी गई, वहां एक कुशासन के अतिरिक्त सजावट का और कोई सामान न था। मैं जमीन पर बैठकर अपने नसीब को रोने लगी। जो कोई यहाँ आता था मुझ पर करुण दृष्टिपात करके चुपचाप चला जाता था। थोड़ी देर में रानी साहब आकर उसी कुशासन पर बैठ गई। यद्यपि उनकी अवस्था पचास वर्ष से अधिक थी, परंतु मुख पर अद्भुत कांति थी। मैंने अपने स्थान से उठकर उनका सम्मान किया और हाथ बांधकर अपनी किस्मत का फैसला सुनने के लिए खड़ी हो गई। ए मुसाफिर, रानी महोदया के तेवर देखकर पहले तो मेरे प्राण सूख गए, किंतु जिस प्रकार चंदन जैसी कठोर वस्तु में मनोहर सुगंधि छिपी होती है, उसी प्रकार उनकी कर्कशता और कठोरता के नीचे मोम का सदृश हृदय छिपा हुआ था। उनका पुत्र थोड़े ही दिनों पहले युवावस्था में ही दगा दे गया था। उसी के शोक में सारा शहर मातम मना रहा था। मेरे पकड़े जाने का कारण यह था कि मैंने काले वस्त्र क्यों नहीं धारण किए थे। यह वृत्तांत सुनकर मैं समझ गई कि जिस राजकुमार का शोक मनाया जा रहा है, वह वही युवक है जो मेरी गुफा में पड़ा हुआ है। मैंने उनसे पूछा, राजकुमार मुश्की घोड़े पर तो सवार नहीं थे? रानी, हाँ हाँ, मुश्की घोड़ा था। मैंने उसके लिए अरब देश से मंगवा दिया था। क्या तूने उन्हें कहीं देखा है? मैं, हाँ देखा है। रानी ने पूछा, कब? मैं, जिस दिन वह शेर का शिकार खेलने गए थे। रानी, क्या तेरे सामने ही शेर ने उन पर चोट की थी? मैं, हाँ हाँ, मेरी ही आंखों के सामने। रानी उत्सुक होकर खड़ी हो गई और बड़े दीन भाव से बोली, तो उनकी लाश का पता लगा सकती है? मैं, ऐसा न कहिए, वह अमर हूँ, वह दो सप्ताहों तक मेरे यहाँ मेहमान है। रानी हर्षमय आश्चर्य से बोली, मेरा रणधीर जीवित है? मैं, हाँ, अब उनमें चलने फिरने की भी शक्ति आ गई है। रानी मेरे पैरों पर गिर पड़ी। तीसरे दिन अर्जुन नगर की कुछ और ही शोभा थी। वायु आनंद के मधुर स्वर में गूंजती थी। दुकानों ने फूलों का हार पहना था। बाजारों में आनंद के उत्सव मनाए जा रहे थे। शोक के काले वस्त्रों की जगह केसर का सुहावना रंग बधाई दे रहा था। इधर सूर्य ने उषा सागर से सिर निकाला, उधर सलामियाँ दागना आरंभ हुई। आगे आगे मैं एक सब्जा घोड़े पर सवार आ रही थी और पीछे राजकुमार का हाथी सुनहरे झूलों से सजता चला आता था। स्त्रियाँ अटरियों पर मंगल गीत गाती थीं और पुष्पों की वृष्टि करती थीं। राजभवन के द्वार पर रानी मोतियों से आंचल भरे खड़ी थी। जो ही राजकुमार हाथी से उतरे, वह उन्हें गोद में लेने के लिए दौड़ी और छाती से लगा ली। ए मुसाफिर, आनंदोत्सव समाप्त होने पर जब मैं विदा होने लगी तो रानी महोदय ने सजल नेत्र होकर कहा, बेटी, तूने जो उपकार किया है उसका फल तुझे भगवान देंगे। तूने मेरे राजवंश का उद्धार कर दिया, नहीं तो कोई पितरों को जल देने वाला भी न रहता। मैं तुझे कुछ बधाई देना चाहती हूँ, वह तुझे स्वीकार करनी ही पड़ेगी। अगर रणधीर मेरा पुत्र है तो तू मेरी पुत्री है। तूने ही रणधीर को प्राण दान दिया है, तूने ही इस राज्य का पुनरुद्धार किया है, इसलिए इस माया बंधन से तेरा गला नहीं छूटेगा। मैं अर्जुन नगर का प्रांत उपहार स्वरूप तुझे भेंट करती हूँ। रानी की यह असीम उदारता देखकर मैं दंग रह गई। कलयुग में भी कोई ऐसा दानी हो सकता है, इसकी मुझे आशा भी न थी। यद्यपि मुझे धन भोग की लालसा न थी, पर केवल इस विचार से कि कदाचित यह संपत्ति मुझे अपने भाइयों की सेवा करने की सामर्थ्य दे, मैंने इस जागीरदार की जिम्मेदारियाँ अपने सिर ले ली। तब से दो वर्ष व्यतीत हो चुके हैं, पर भोग विलास ने मेरे मन को एक क्षण के लिए भी चंचल नहीं किया। मैं कभी पलंग पर नहीं सोई, रूखी सूखी वस्तुओं के अतिरिक्त और कुछ नहीं खाया। पति वियोग की दशा में स्त्री तपस्विनी हो जाती है, उसकी वासनाओं का अंत हो जाता है। मेरे पास कई विशाल भवन हैं, कई रमणीक वाटिकाएँ हैं। विषय वासना की ऐसी कोई सामग्री नहीं जो प्रचुर मात्रा में उपस्थित न हो, पर मेरे लिए वह सब त्याज्य हैं। भवन सूने पड़े रहते हैं, वाटिकाओं में खोजने से भी हरियाली न मिलेगी। मैंने उनकी ओर कभी आँखें उठाकर भी न देखा। अपने प्राणधार के चरणों से लगे हुए मुझे अन्य किसी वस्तु की इच्छा ही नहीं। मैं नित्य प्रति अर्जुन नगर में जाती हूँ और रियायत के आवश्यक कामकाज करके लौट आती हूँ। नौकर चाकरों को कड़ी आज्ञा दे दी गई है कि मेरी शांति में बाधक न हो। रियासत की संपूर्ण आय परोपकार में व्यय होती है। मैं उसकी एक कौड़ी भी अपने खर्च में नहीं लाती।
आपको अवकाश हो तो आप मेरी रियायत का प्रबंध देखकर बहुत प्रसन्न होंगे। मैंने इन दो वर्षों में बीस बड़े बड़े तालाब बनवा दिए, चालीस गौशालाएँ बनवा दी। मेरा विचार है कि अपनी रियासत में नहरों का ऐसा जाल बिछा दूँ जैसे शरीर में नाड़ियों का। मैंने एक सौ कुशल वैद्य नियुक्त कर दिए हैं जो ग्रामों में विचरण करें और रोग की निवृत्ति करें। मेरा कोई ऐसा ग्राम नहीं है जहाँ मेरी ओर से सफ़ाई का प्रबंध न हो। छोटे छोटे गाँवों में आपको लालटेनें जलती हुई मिलेंगी। दिन में प्रकाश ईश्वर देता है, रात के प्रकाश की व्यवस्था करना राजा का कर्तव्य है। मैंने सारा प्रबंध पंडित श्रीधर के हाथों में दे दिया है। सबसे प्रथम कार्य जो मैंने किया वह यह था कि उन्हें ढूंढ निकालूं और यह भार उनके सिर पर रख दूँ। इस विचार से नहीं कि उनका सम्मान करना मेरा अभिष्ट था, बल्कि मेरी दृष्टि में कोई अन्य पुरुष ऐसा कर्तव्य परायण, ऐसा निष्प्रिय, ऐसा सच्चरित्र न था। मुझे पूर्ण विश्वास है कि वह आजीवन रियासत की बागडोर अपने हाथ में रखेंगे। विद्याधरी भी उनके साथ हैं। वही शांति और संतोष की मूर्ति, वही धर्म और व्रत की देवी। उसका पतिव्रत अब भी ज्ञान सरोवर की भांति अपार और अथाह है। यद्यपि उसका सौंदर्य सूर्य अब मध्यान्ह पर नहीं है, पर अब भी वह रनिवास की रानी जान पड़ती है। चिंताओं ने उसके मुख पर शिकन डाल दिए हैं। हम दोनों कभी कभी मिल जाती हैं, किंतु बातचीत की नौबत नहीं आती। उसकी आँखें झुक जाती है। मुझे देखते ही उसके ऊपर घड़ों पानी पड़ जाता है और उसके माथे के जलबिंदु दिखाई देने लगते हैं। मैं आपसे सत्य कहती हूँ, मुझे विद्याधरी से कोई शिकायत नहीं है। उसके प्रति मेरे मन में दिनों दिन श्रद्धा और भक्ति बढ़ती जाती है। मैं उसे देखती हूँ तो मुझे प्रबल उत्कंठा होती है कि उसके पैरों पर पड़ूं। पतिव्रता स्त्री के दर्शन बड़े सौभाग्य से मिलते हैं, पर केवल इस भय से कि कदाचित वह इसे मेरी खुशामदी न समझे, रुक जाती हूँ। पर मेरी ईश्वर से यही प्रार्थना है कि अपने स्वामी के चरणों में पड़ी रहूँ और जब इस संसार से प्रस्थान करने का समय आए तो मेरा मस्तक उनके चरणों पर हो और अंतिम शब्द जो मेरे मुँह से निकले वह यही कि ईश्वर दूसरे जन्म में भी मुझे इनकी चेरी बनाना। उस सुंदरी का जीवन वृतांत सुनकर मुझे जितना कौतूहल हुआ वह अकथनीय है। खेद है कि जिस जाति में ऐसी प्रतिभाशालिनी देवियाँ उत्पन्न हो, उस पर पाश्चात्य के कल्पनाहीन विश्वासहीन पुरुष अंगुलियाँ उठाएँ। समस्त यूरोप में ऐसी सुंदरी न होगी जिससे इसकी तुलना की जा सके। हमने स्त्री पुरुष के संबंध को सांसारिक संबंध समझ रखा है। उसका आध्यात्मिक रूप हमारे विचार से कोसों दूर है। यही कारण है कि हमारे देश में शताब्दियों की उन्नति के पश्चात भी पतिव्रता का ऐसा उज्जवल और अलौकिक उदाहरण नहीं मिल सकता। और दुर्भाग्य से हमारी सभ्यता ने ऐसा मार्ग ग्रहण किया है कि कदाचित दूर भविष्य में भी ऐसी देवियों के जन्म लेने की संभावना नहीं है। जर्मनी को यदि अपनी सेना पर, फ्रांस को अपनी विलासिता पर और इंग्लैंड को अपने वाणिज्य पर गर्व है तो भारतवर्ष को अपने पतिव्रत का घमंड है।
क्या यूरोप निवासियों के लिए यह लज्जा की बात नहीं कि होमर, वर्जिल और शेक्सपियर और ह्यूगो जैसे उच्च कोटि के कवि एक भी सीता या सावित्री की रचना न कर सके? वास्तव में यूरोपीय समाज ऐसे आदर्शों से वंचित है। मैंने दूसरे दिन ज्ञान सरोवर से बड़ी अनिच्छा के साथ विदा मांगी और यूरोप को चला। मेरे लौटने का समाचार पूर्व ही प्रकाशित हो चुका था। जब मेरा जहाज़ हैम्बर्ग के बंदरगाह पर पहुँचा तो सहस्रों नर नारी सैकड़ों विद्वान और राजकर्मचारी मेरा अभिवादन करने के लिए खड़े थे। मुझे देखते ही तालियाँ बजने लगी, रुमाल और टोप हवा में उछलने लगे और वहाँ से मेरे घर तक जिस समारोह से जुलूस निकला, उस पर किसी राष्ट्रपति को भी गर्व हो सकता है। संध्या समय मुझे कैसर की मेज पर भोजन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। कई दिनों तक अभिनंदन पत्रों का तांता लगा रहा और महीनों क्लब और यूनिवर्सिटी की फरमाइशों से दम मारने का अवकाश न मिला। यात्रा वृतांत देश के प्राय सभी पत्रों में छपा। अन्य देश से भी बधाई के तार और पत्र मिले। फ्रांस और रूस आदि देशों की कितनी ही सभाओं ने मुझे व्याख्यान देने के लिए आमंत्रित किया। एक एक वक्तृता के लिए मुझे कई कई हज़ार पौंड दिए जाते थे। कई विद्यालयों ने मुझे उपाधियाँ दी। जार ने अपना ऑटोग्राफ भेजकर सम्मानित किया। किंतु इन आदर सम्मान की आंधियों से मेरे चित्त को शांति न मिलती थी और ज्ञान सरोवर का सुरम्य तट और वह गहरी गुफा और वह मृदुभाषिणी रमणी सदैव आँखों के सामने फिरती रहती। उसके मधुर शब्द कानों में गूंजा करते। मैं थिएटरों में जाता और स्पेन और जॉर्जिया की सुंदरियों को देखता, किंतु हिमालय की अप्सरा मेरे ध्यान से न उतरती। कभी कभी कल्पना में मुझे वह देवी आकाश से उतरती हुई मालूम होती। तब चित्त चंचल हो जाता और विकल उत्कंठा होती कि किसी तरह पर लगाकर ज्ञान सरोवर के तट पर पहुँच जाऊँ। आखिर एक रोज मैंने सफ़र का सामान दुरुस्त किया और उसी मिति के ठीक एक हज़ार दिनों के बाद, जबकि मैंने पहली बार ज्ञान सरोवर के तट पर कदम रखा था, मैं फिर वहाँ जा पहुँचा। प्रभात का समय था। गिरिराज सुनहरा मुकुट पहने खड़े थे। मंद समीर के आनंदमय झोंकों से, ज्ञान सरोवर के निर्मल प्रकाश से प्रतिबिंबित जल इस प्रकार लहरा रहा था, मानो अनगिनत अप्सराएँ आभूषणों से जगमगाती हुई नृत्य कर रही हों। लहरों के साथ शतदल यूँ झोंके लेते थे जैसे कोई बालक हिंडोले में झूल रहा हो। फूल के बीच श्वेत हंस तैरते हुए ऐसे मालूम होते थे, मानो लालिमा से छाए हुए आकाश पर तारागण चमक रहे हों। मैंने उत्सुक नेत्रों से इस गुफा की ओर देखा तो वहाँ एक विशाल राजप्रसाद आसमान से कंधा मिलाए खड़ा था। एक ओर रमणीक उपवन था, दूसरी ओर एक गगनचुंबी मंदिर। मुझे यह कायापलट देखकर आश्चर्य हुआ। मुख द्वार पर जाकर देखा तो दो चौबदार ऊंदे मखमल की वर्दियाँ पहने जरी के पट्टे बांधे खड़े थे। मैंने उनसे पूछा, क्यों भाई, यह किसका महल है? चौबदार, अर्जुन नगर की महारानी का। मैं, क्या अभी हाल में ही बना है? चौबदार, हाँ, तुम कौन हो? मैं एक परदेसी यात्री हूँ। क्या तुम महारानी को मेरी सूचना दे दोगे? चौबदार, तुम्हारा नाम क्या है और कहाँ से आते हो? मैं, उनसे केवल इतना कह देना कि यूरोप से एक यात्री आया है और आपके दर्शन करना चाहता है। चौबदार भीतर चला गया और एक क्षण के बाद आकर बोला, मेरे साथ आओ। मैं उसके साथ हो लिया। पहले एक लंबी दालान मिली जिसमें भांति भांति के पंछी पिंजरों में बैठे चहक रहे थे। इसके बाद एक विस्तृत बारादरी में पहुँचा, जो संपूर्णतः पाषाण की बनी हुई थी। मैंने ऐसी सुंदर गुलकारी ताजमहल के अतिरिक्त और कहीं नहीं देखी। फर्श की पिच्चीकारी को देखकर उस पर पाँव धरते संकोच होता था। दीवार पर निपुण चित्रकारों की रचनाएँ शोभायमान थी। बारादरी के दूसरे सिरे पर एक चबूतरा था, जिस पर मोटी कालीनें बिछी हुई थी। मैं फर्श पर बैठ गया। इतने में एक लंबे कद का रूपवान पुरुष अंदर आता हुआ दिखाई दिया। उसके मुख पर प्रतिभा की ज्योति झलक रही थी और आँखों से गर्व टपका पड़ता था। उसकी काली और भालेदार नोक से सदृश तनी हुई मूछें, उसके भौरों की तरह काले घुंघराले बाल उसकी आकृति की कठोरता को नर्म कर देते थे। विनयपूर्वक वीरता का इससे सुंदर चित्र और कहीं नहीं खींचा जा सकता था। उसने मेरी ओर देखकर मुस्कुराते हुए कहा, आप मुझे पहचानते हैं? मैं अदब से खड़ा होकर बोला, मुझे आपसे परिचय का सौभाग्य नहीं प्राप्त हुआ। वह कालीन पर बैठ गया और बोला, मैं शेर सिंह हूँ।
शेष कहानी अगले भाग में। सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।